हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel RK Centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं Geography MDC 1 2 3, जो कि आपका semester_1 के लिए भी होने वाला है, 2 के लिए भी होने वाला है और semester_3 के लिए भी होने वाला है। ठीक है, मीन्स कहने का मतलब है कि एक तीर से तीन तीन निशान करना है। ठीक है, ये जो है MDC geography जो होने वाला है वो semester_1 के लिए भी होने वाला है, 2 के लिए भी और 3 के लिए भी होने वाला है। ठीक है, तो चलिए आज के वीडियो में हम लोग इसके टॉप क्वेश्चंस के बारे में जानेंगे, मीन्स vvi question के बारे में जानेंगे कि क्या-क्या क्वेश्चन जो है आपके एग्जामिनेशन में आ सकते हैं। लेकिन उसके पहले दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं ना कि गेस पेपर में जो है ना किस प्रकार के क्वेश्चन दिए गए हैं, गेस पेपर में किस प्रकार के क्वेश्चन दिए गए हैं। सबसे पहले हम लोग गेस पेपर के क्वेश्चन को जानेंगे, उसके बाद आपको मात्र 5 से 6 क्वेश्चन बताया जाएगा जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। ठीक है, तो वो vvi question जानने के लिए आपको वीडियो को अंत तक देखना है। उसके साथ साथ आपको जितने भी vvi question बताए जाएंगे सबका तैयारी जो है इस चैनल पे करवाया जाएगा, इसलिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, उसके साथ साथ चैनल को दोस्तों के साथ शेयर करना है। ठीक है, ताकि इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं सबका इंफॉर्मेशन जो है आप तक पहुंच जाए और अपना तैयारी जो है आप भली भांति कर लें। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन जानते हैं। पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है कि भूगोल की प्रकृति एवं उसका विशेष क्षेत्र का विश्लेषण कीजिए। कि भूगोल की प्रकृति क्या है और उसका विशेष क्षेत्र का विश्लेषण करना है। ठीक है, ये पहला क्वेश्चन हो गया। फिर दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों कि पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित बिग बैंग सिद्धांत का वर्णन करें। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, फिर देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें, क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या है कि भूकंप क्या है, भूकंप किसको कहते हैं, इसके कारणों का वर्णन करें और भूकंप क्यों आता है इसके बारे में बताना है। ठीक है, फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 4 में क्या लिखा हुआ कि वायुमंडल की विभिन्न परतों की बनावट और उनकी विशेषताओं का वर्णन करें, कि वायुमंडल का किस प्रकार से बनावट है उसके बारे में बताना है। फिर क्वेश्चन नंबर 5 में लिखा हुआ पारिस्थितिकी से क्या आशय है, पारिस्थितिकी किसको कहते हैं और पारिस्थितिकी के उद्देश्य तथा विशेष क्षेत्र का विवेचना करना है। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके क्वेश्चन नंबर 5 होने वाला है। फिर क्वेश्चन नंबर 6 देखिए लिखा हुआ है क्या कि जैव विविधता को परिभाषित कीजिए, जैव विविधता को परिभाषित करना है और जैव विविधता अवमंदन के प्रमुख कारणों का को स्पष्ट करना है। ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया। देखिए इसमें आपको सारे क्वेश्चन बताए जाएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए जाएंगे और ये अगर देखिए इसके साथ साथ जितने क्वेश्चन आपको बताए जाएंगे ना सबको आपको PDF मिलने वाला है। तो PDF के लिए दोस्तों आपको WhatsApp Group में ज्वाइन हो जाना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। उसके साथ साथ आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं, बी एस सी 1 हो गया, अंडरस्टैंडिंग इंडिया हो गया, ठीक है, हिंदी इंग्लिश हो गया, जितने भी है सबका तैयारी आपको करवाया जाने वाला है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबका लिंक मिलेगा, वहाँ से आप लोग सारे क्वेश्चन को देख सकते हैं। ठीक है, फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन की की बात करें, क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है कि झारखंड में कौन कौन से पर्यटन केंद्र पर्यटकों के आकर्षक केंद्र हैं, स्पष्ट कीजिए। मैं झारखंड में ऐसा कौन सा कौन सा पर्यटन केंद्र है जो पर्यटकों को, घूमने वाले को क्या करता है, आकर्षित करता है, उसके बारे में बताना है। फिर क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, क्वेश्चन नंबर एट में क्या है कि मानव की उत्पत्ति एवं विकास पर एक निबंध लिखें कि मानव का उत्पत्ति और विकास किस प्रकार से हुआ उसके बारे में बताना है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या है कि मानव पर्यावरण के संबंधों में व्याख्या कीजिए, कि मानव पर्यावरण के संबंधों की व्याख्या कीजिए कि मानव और पर्यावरण के बीच में क्या संबंध है उसके बारे में बताना है। फिर क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, क्वेश्चन नंबर टेन में क्या है कि भारत में लोहा एवं इस्पात उद्योग की वर्तमान स्थिति एवं समस्याओं का वर्णन करें कि भारत में जो है लोहा और इस्पात उद्योग की वर्तमान स्थिति और समस्याएं क्या क्या है इसके सामने उसके बारे में बताना है। फिर क्वेश्चन नंबर इलेवन में लिखा हुआ है कि ज्वार भाटा क्या है, क्वेश्चन क्या है कि ज्वार भाटा क्या है, इसकी उत्पत्ति एवं प्रकारों का वर्णन करें कि इसका उत्पत्ति किस प्रकार से हुआ इसके बारे में बताना है, इसके क्या क्या प्रकार है। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या है कि भूगोल में रोजगार के अवसरों का विवरण दीजिए, कि भूगोल में जो है ना रोजगार के अवसर का विवरण देना है, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करें, लिखा हुआ क्या कि पर्यावरण अवनयन से क्या आशय है, पर्यावरण अवनमन किसको कहते हैं, ठीक है, इसके कारण की विवेचना करें, ठीक है, इसके क्या क्या कारण है उसके बारे में बताना है। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करें, लिखा हुआ क्या मैदान से आप क्या, मैदान से क्या अभिप्राय है, मैदान किसको कहा जाता है, ठीक है। अब विभिन्न प्रकार के मैदानों का वर्णन करना है, विभिन्न प्रकार के मैदानों का वर्णन करना है। इस पर कुछ क्वेश्चन आपको करवाए गए हैं जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। मीन्स देखिए इसका प्लेलिस्ट बना दिया गया, आप लोग सीधा RK Centre पे सर्च करके उसका प्लेलिस्ट में जाइएगा तो वहाँ पे आपको सारी चीज़ मिल जाएंगे, सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या है कि झीलों की परिभाषा दें, झील किसको कहते हैं तथा उत्पत्ति के आधार पर झील, झीलों का वर्गीकरण प्रस्तुत करें कि उत्पत्ति के आधार पर झील कितने प्रकार के होते हैं इसके बारे में बताना है। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में है कि ज्वालामुखी की परिभाषा दें, ज्वालामुखी किसको कहते हैं तथा ज्वालामुखी क्रिया द्वारा उत्पन्न स्थलाकृतियों का वर्णन करें कि ज्वालामुखी किसको कहते हैं और ज्वालामुखी क्रिया से क्या मतलब प्रॉब्लम होती है उसके बारे में बताना है, किस प्रकार की समस्याएं उत्पन्न होती है उसके बारे में बताना है, ठीक है। तो ये जो है सोलह क्वेश्चन थे जो आपके गेस पेपर में दिए हुए, ठीक है। तो ये आपके गेस पेपर वाले क्वेश्चन हम लोग जान गए। अब हम लोग जानते हैं कि कौन सा क्वेश्चन क्वेश्चन जो है आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है और वो आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। तो चलिए आते हैं सबसे पहले पहला क्वेश्चन में। देखिए सबसे पहले आपको फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आपको पढ़ के जाना है कि भूगोल की प्रकृति एवं उसका विषय क्षेत्र का विश्लेषण कीजिए, ये क्वेश्चन आपको पढ़ के जाना है। फिर दूसरा क्वेश्चन भी आपको पढ़ना है कि पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित बिग बैंग सिद्धांत, ये भी पढ़ के जाना है आपको। तीसरा क्वेश्चन भी आपको पढ़ लेना है कि भूकंप क्या है, इसके बारे में भी बता लेना, पढ़ लेना आपको।
फिर आ जाना है फाइव नंबर क्वेश्चन में कि पारिस्थितिकी से क्या आशय है, पारिस्थितिकी तंत्र हम लोग किसको कहते हैं, ये क्वेश्चन आपको पढ़ लेना है। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ आना है कि झारखंड में कौन से कौन से पर्यटक केंद्र हैं और ये जो है घूमने वाले के जो पर्यटक होते हैं उसको किस प्रकार से आकर्षित करता है, उसके बारे में पढ़ना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट भी आपको पढ़ देना है कि मानव की उत्पत्ति एवं विकास पर एक निबंध लिखिए, कि मानव की उत्पत्ति और विकास किस प्रकार से हुआ उसके बारे में बताना है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन आपको पढ़ना है कि ज्वार भाटा क्या है, ज्वार भाटा किसको कहते हैं एवं इसकी उत्पत्ति एवं प्रकारों का वर्णन करें, इसका उत्पत्ति और प्रकार क्या क्या है उसके बारे में बताना है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन पढ़ना है आपको कि पर्यावरण अवनयन से क्या आशय है, पर्यावरण अवनयन से क्या आशय है, इसके कारणों की विवेच-, विवेचना करें कि इसके क्या क्या कारण है। फिर आपको लास्ट में पढ़ना है ज्वालामुखी की परिभाषा, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कि ज्वालामुखी की परिभाषा दें तथा ज्वालामुखी क्रिया द्वारा उत्पन्न स्थलाकृतियों का वर्णन करें। ये क्वेश्चन जो आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। मीन्स यही कोई इतना ही क्वेश्चन जो है आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, इतना ही क्वेश्चन आप पढ़ के जाइए और एग्जामिनेशन में आपको सारा लिख करके आना है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा कि मैंने कौन से कौन से VVI question आपको करवाया है, ठीक है, और आपको वो नोट कर लेना है। उसके साथ साथ आपको जितने भी VVI question करवाए गए हैं सारे के सारे क्वेश्चन जो है ना का आंसर जो है आपको बिल्कुल इजी तरीके से इस चैनल पर मिलने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके साथ साथ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, ठीक है। उसके साथ साथ जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको चाहिए होंगे और भी सब्जेक्ट के, उसका लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और व्हाट्सअप ग्रुप का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, वहाँ से आप लोग व्हाट्सअप ग्रुप में भी ज्वाइन हो सकते हैं और VVI question को भी देख सकते हैं, ठीक है। तो इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन होंगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।